नमस्कार, मैं ज्योत्सना स्वागत करती हूँ आप सभी का दोस्तों आपके अपने चैनल Bindaas Planting में। दोस्तों आज मैं फिर से हाजिर हूँ आपके लिए बेहद ही खूबसूरत प्लांट लेकर, और ये बहुत ही अच्छा इसका लीफ है दोस्तों, आप जैसा कि देख रहे हैं। लेकिन ये देखने में ही खूबसूरत नहीं है दोस्तों, इसका हमारा हेल्थ बेनिफिट भी बहुत ज़्यादा है। और इसका नाम है दोस्तों लेमन ग्रास। और आज मैं इसके हेल्थ बेनिफिट्स के बारे में बात नहीं करूंगी, आज मैं इस बारे में बात करूंगी कि मैंने आप जैसा कि आप देख रहे हो एक छोटे से पॉली बैग में मैंने इसको लगा रखा है और ये कितने अच्छे से हेल्दी ग्रोथ इसका है। और आज मैं इसको गमले में रिपोर्ट करूंगी और साथ में इसको एक से दो प्लांट भी बनाऊंगी। तो ये मैं जानकारी देने की कोशिश करूंगी दोस्तों कि आपके पास अगर एक प्लांट है तो लेमन ग्रास का, तो आप किस तरह इसको दो प्लांट बना सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा अपने घर में लगा सकते हैं और इसका हेल्थ बेनिफिट पा सकते हैं। लेकिन उससे पहले मैं बात करूंगी दोस्तों वैसे फ्रेंड्स से जो हमारा वीडियो तो देखते रहते हैं लेकिन अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज़ फ्रेंड्स हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। जो हमारा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ फ्रेंड्स हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और जो बेल वाली बटन है दोस्तों उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको हमारा वीडियो सबसे पहले देख सके, उसका नोटिफिकेशन मिल सके आपको। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं कि कैसे इसको पॉली बैग से निकाल के गमले में शिफ्ट करें और एक से कई प्लांट आप बना सकें। तो ये प्लांट मैं बता रही थी दोस्तों कि आपका हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे वाला है। सिंपल आप इसको चाय पीते हो बना के, जैसे ग्रीन टी आप पीते हैं उस तरह, तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है दोस्तों। हर चीज़ में आपको फ़ायदा होगा। जैसे माइग्रेन है उसमें जैसे सर दर्द होते रहता है, उनके लिए भी काफ़ी अच्छा है। और नॉर्मल आपको रिफ्रेशिंग ड्रिंक भी आपको पीना है तो उसके लिए भी बहुत अच्छा है। और कोई मोटापा से ग्रसित है उनके लिए बहुत सारे इसके बेनिफिट्स है दोस्तों। तो जैसा कि मैंने बताया कि आज मैं इसका बेनिफिट्स नहीं बताऊंगी, मैं सिंपल इसको आपको प्रोपगेशन बता रही हूँ और किस तरह इसका सॉइल मीडिया होना चाहिए इस तरह मैं इसको बताऊंगी, ताकि आपको भी अपने घर में आप लगाएं छोटे प्लांटर में या बड़े में तो बहुत अच्छे से हेल्दी ग्रोथ होता रहे और आपके साथ ये सालों साल चलता रहे। तो उसके लिए पूरी जानकारी देने की कोशिश करूंगी दोस्तों। तो हमारा वीडियो आप लास्ट तक देखें ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो सबसे पहला जो काम करना है दोस्तों, आप देख रहे हैं काफ़ी लंबा ये हो गया है इसका लीफ, तो इसको मैं कट कर दूंगी ताकि इसको निकालने में आसानी हो और इसको मैं ड्राई करके यूज कर लूँगी। यदि आप सोच रहे हो कि इसका लीफ हम कट कर देंगे तो ये पौधा मर जाएगा या ग्रो नहीं करेगा, तो ऐसी बात नहीं है फ्रेंड्स। आप इस तरह आप कट सक कर सकते हैं और ये आपका प्लांट्स बिल्कुल नहीं मरेगा। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारे इस तरह लेमन ग्रास के जो लीव्स थे, पत्ते थे, मैंने कट कर लिया और अभी मेरे पास काफ़ी सारा इस तरह लीफ इकट्ठा हो गया है और इसको आप लंबे समय तक स्टोर करके रख सकते हैं। आप इसको धो के, काट के और छाए में सुखा लेना है फ्रेंड्स। ऐसा नहीं है कि आप धूप में इसको सुखाना है, ये छाए में सुखा लीजिए और एयर टाइट बॉटल में आप इसको रख सकते हैं। आपके साथ आपके किचन में बहुत दिनों तक यूज करने के लिए आपका ये लेमन ग्रास का लीफ तैयार हो जाएगा। अब मैं इसको पॉली बैग से निकालूंगी, लेकिन उससे पहले मैं बात कर लेती हूँ सॉइल मीडिया की कि किस तरह आपको सॉइल मिक्स लेना है। और इस तरह मैंने देखिए बना के पहले से एक गमले में भर रखा है। और इसमें फ्रेंड्स आपको लेना है नॉर्मल आपका थर्टी परसेंट गार्डन सॉइल और साथ में आपको लेना है थर्टी परसेंट ही कंपोस्ट। कंपोस्ट में आप वर्मी कंपोस्ट या होममेड कंपोस्ट, काउडंग कंपोस्ट कोई भी आप ले सकते हैं। मैंने काउडंग कंपोस्ट लिया है और साथ में होममेड कंपोस्ट लिया है। दोनों को मैं फिफ्टी फिफ्टी मिला के ले ली हूँ थर्टी परसेंट। तो इस तरह आपको थर्टी परसेंट सॉइल लेना है गार्डन का और थर्टी परसेंट कंपोस्ट और ट्वेंटी परसेंट आप सैंड ले लीजिए फ्रेंड्स और ट्वेंटी परसेंट ही आप लीफ मोड ले लीजिए या फिर आपके पास कोकोपीट है तो कोकोपीट आप मिला सकते हैं। मैं लीफ मोड ले रही हूँ और इस तरह आपको मिट्टी बना लेना है और साथ में नीम खली ज़रूर मिलाइएगा दोस्तों। तो इस तरह मिला के आपको मिट्टी बना लेना है और बना के इस देखिए मैंने आधे में ये फिल कर लिया है और नीचे ड्रेनेज होल के लिए आपको ब्रिक्स के जो ईंट के छोटे छोटे टुकड़े होते हैं उसको आपको एक इंची डेढ़ इंच तक बिछा लेना है गमले के नीचे ताकि बहुत अच्छे से इसका ड्रेनेज हो रहे, ड्रेनेज होल वो पूरी रहे ताकि आप तुरंत से आप पानी डालें तो निकल जाए। आप देख रहे हो ये मेरा पॉली बैग पूरी तरह भर गया है, नीचे से इसका रूट्स ये देखिए ये निकल रहा है, ये देख रहे हो। तो आज मैं इसको शिफ्ट भी करूंगी और इसको दो, एक से दो प्लांट बनाऊंगी। तो सबसे पहले मैं इसको निकालने की कोशिश करती हूँ दोस्तों। इस तरह आपको निकाल लेना है फ्रेंड्स। आप देख रहे हैं ये मेरा पॉली बैग को पूरा कंप्लीट कवर कर लिया है, कितना इसका रूट बाउंड हो चुका है और निकालने में भी काफ़ी दिक्कत हो रहा है। देख रहे हैं पूरा पकड़ लिया है इस तरह। तो अभी बहुत ही ज़रूरी था इसको रिपोर्ट करना, इसलिए मैं इसको रिपोर्ट भी करूंगी। और ये बेस्ट सीजन है किसी भी प्लांट के लिए रिपोर्टिंग करने के लिए। और आपको इसको कुछ नहीं करना है फ्रेंड्स, क्योंकि मैं अपने घर का मिट्टी जैसे मैंने बताया अभी उसी तरह बना के लगाई हूँ, कोई नर्सरी का मिट्टी नहीं है। तो इसको ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करना है, साइड से आपको धीरे धीरे खोल लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो मेरे प्लांट में है आपका ये जड़ के साइड में दिख रहा है। ये देखिए एक प्लांट है, इधर दो है, ये तीन है, चार है, पाँच है, छः है। इस तरह अलग अलग प्लांट्स इसके निकल गए हैं। ये नीचे से ही निकलते जाता है अपने आप ही इसका पफ और एक से कई प्लांट बन जाता है। तो अभी मैं एक एक करके नहीं डिवाइड करूंगी दोस्तों, मैं बस दो पार्ट में इसको डिवाइड करूंगी और ये बहुत ईजिली डिवाइड हो जाता है। इस तरह आपको डिवाइड करके अलग अलग गमले में लगा देना है और आपको ढेर सारा प्लांट मिल जाना है। तो इस तरह मैं बीच सेंटर से इस तरह कट कर दूंगी।
और बस आपको इसको ही कर देना अलग कर देना है। और इस तरह फ्रेंड्स मैंने इस तरह अलग अलग डिवाइड कर लिया है। और आपके पास इस तरह लेमन ग्रास का प्लांट हो तो आप इस तरह डिवाइड करके अलग प्लांटर में लगा सकते हैं और एक से कई प्लांट बना सकते हैं। और यदि आप पहली बार नर्सरी से ला सक, ला रहे हैं तो वहाँ से भी आप एक प्लांट लाइएगा तो आपका बहुत जल्द ही ये ये बहुत ज़्यादा गमला को कवर कर लेता है। तो बहुत जल्दी आपका गमला भर जाएगा और तुरंत फिर दूसरे गमले में अलग से आप इसको निकाल के लगा सकते हैं और बहुत सारा प्लांट हो जाएगा दोस्तों। तो ये देखिए मैंने निकाल लिया है और अब मैं ज़्यादा इसको छेड़छाड़ नहीं करूँगी, इसी में मैं लगा दूँगी। रखने के बाद इस तरह आपको साइड से मिट्टी फिल कर लेना है जो आपने पॉटिंग मिक्स बनाया है। और ये आपका एक गमला में आराम से चलेगा नेक्स्ट ईयर तक। दूसरे गमले में ट्रांसप्लांट करने की ज़रूरत नहीं है। जब पूरी तरह से आपका रूट बाउंड हो जाए, तब आप इसको दूसरे गमले में शिफ्ट कर सकते हैं और ये बहुत जल्दी आपका गमला कवर कर लेगा दोस्तों, जैसा कि मैंने पहले बताया। और साथ ही मैं कुछ जानकारी देने की कोशिश करूँगी कि इसको टेक केयर कैसे करना है। तो पॉटिंग मिक्स तो मैंने बता ही दिया। अब मैं बताना चाहूँगी कि आपको इसको वाटरिंग कितना करना है। और अभी तो बारिश का सीज़न है फ्रेंड्स तो आपको किसी भी तरह का इसमें अलग से पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर ड्राई एयर जब चलता है गर्मी में, उस समय आप इसको कंप्लीट सेडी प्लेस में रख दीजिए और पानी इसको सुबह शाम डालते रहना है। इस तरह से आपको इसको मॉइस्चर बना के रखना होगा इसके गमले में, तभी ये अच्छे से ग्रोथ करता रहेगा, क्योंकि ये मॉइस्चर पसंद करता है अपने मिट्टी में। और ठंडी में ये डोरमेंसी पीरियड में चला जाता है दोस्तों, इतना ज़्यादा इसका ग्रोथ नहीं होता है। तो आपको ठंडी में पानी का ध्यान रखना है, उतना ज़्यादा पानी नहीं डालना है। जब ऊपर का लेयर आपका सॉइल का सूख जाए एक से डेढ़ इंची, तभी आपको पानी डालना है। और फर्टिलाइज़र की बात करें दोस्तों तो फर्टिलाइज़र भी ठंडी में आपको यूज़ नहीं करना है। फर्टिलाइज़र आप एक बार डालिए, जो फरवरी का मंथ होता है उसमें कभी भी आप डाल सकते हैं। और ये बस उतना ही में खुश रहता है। और इसको काउडंग बहुत पसंद है तो आप काउडंग डालिए या होममेड कंपोस्ट डालिए। इस तरह आप डाल दीजिएगा साल में एक बार तो बहुत अच्छे से ग्रोथ करेगा। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने ये लगा लिया है, ये मेरा कंप्लीट हो गया है गमला। अब ये पूरा भर जाएगा अगले, जब ये भर जाएगा गमला तो मैं ज़रूर शेयर करूँगी फ्रेंड्स आपके साथ, और कितना जल्दी इसका भरता है उसका भी मैं बताऊँगी। अब सनलाइट की बात करें दोस्तों, तभी आप जो बारिश का सीज़न चल रहा है, फिर ठंडी में आएगी तो आप इसको फुल सनलाइट में रखिए। और जहाँ पे मतलब ज़्यादा ही पाला टाइप का जो पड़ता है, उस समय आपको इसको ख्याल रखना है कि शेडी एरिया में रख देना है, जब ठंडी में जब पाला जो पड़ता है उस समय में।
तो उस बात का ख्याल रखिएगा। बाकी गर्मी में आपका जो है उसको शेडी प्लेस में रखिए। सुबह की एक से दो घंटे की सनलाइट मिल जाती है तो बहुत अच्छी बात है, और वरना गर्मी में ये इसका जो पत्ता है पूरी तरह से ये जल जाएगा और आपका इस तरह ये खूबसूरती से ग्रीन कलर नहीं आएगा, पूरा आपका प्लांट भी मर सकता है। तो इस बात का ख्याल रखिएगा। और गमले में इसका पानी बिल्कुल खड़ा नहीं रहना चाहिए। पानी तो पसंद करता है फ्रेंड्स, लेकिन इस तरह एकदम वाटर लॉग होके रहे ये पसंद नहीं करता। इसमें पानी डालिए और तुरंत से गमले से ड्रेन आउट हो जाए, बस उतना ही पसंद करता है। जितना इसको चाहिए वो ले लेता है, फिर अपना ड्रेन आउट हो जाए उसमें ये खुश रहता है दोस्तों। तो इस तरह इसका ख्याल रखिएगा तो आपके साथ ये सालों साल चलेगा। और इसका मैंने जैसा कि बताया बहुत सारा हेल्थ बेनिफिट्स है, तो आने वाला वीडियो में मैं पूरी जानकारी देने की कोशिश करूंगी दोस्तों कि इसका क्या-क्या हेल्थ बेनिफिट है। तब तक आप अपने घरों में इस तरह लेमन ग्रास ज़रूर लगाइए और हमारा वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। और देखिए कितना खूबसूरत ग्रो करता है। एक सिर्फ लीफी प्लांट के रूप में भी आप इंडोर रखिएगा इसको तो बहुत सुंदर लगता है देखने में। और अब ये जो मेरा दूसरा ये बचा हुआ है इसको मैं सेम इसमें पॉली बैग में डाल दूंगी ताकि ये फिर से पूरा भर जाए तो मैं अलग से इसको लगा सकूं। तो इस तरह पूरी जानकारी मैंने देने की कोशिश की है दोस्तों। हमें उम्मीद है ज़रूर पसंद आएगा और आपके लिए काफ़ी यूजफुल होगा। तो इसी तरह हमारा वीडियो देखते रहिए। तब तक के लिए नमस्कार।